Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी super tasty, super healthy, super yummy yummy recipe है masala dosa, जो कि हमने बिना राइस के बनाया है। जी हाँ, राइस यहाँ पे बिल्कुल हमने यूज़ नहीं किया, बट फिर भी एकदम परफेक्ट वही साउथ इंडियन वाला ऑथेंटिक टेस्ट वाला हमारा डोसा जो है वो बनकर रेडी हुआ है। कैसे रेडी हुआ है वो तो अभी आपको पता चल ही जाएगा। तो चलिए इसके लिए देखिए इंग्रेडिएंट्स मैंने क्या-क्या लिए हैं। यहाँ पे वन कप मैंने उड़द दाल ली है, साथ में वन चौथाई कप या हाफ कप के बराबर आप पोहा ले लो, आधा छोटा चम्मच हम मेथी दाना लेंगे। अब क्या करेंगे, इन सबको डालेंगे एक बड़े बाउल में और इन सबको हमें अच्छे से वॉश करना है। अच्छे से वॉश करने के बाद इसे एक घंटे के लिए हम भिगो देंगे। एक घंटे में उड़द दाल बहुत अच्छे से भीग जाती है। आपको और ज़्यादा जल्दी है तो आप इसको गर्म पानी में भिगो सकते हैं, उससे भी बहुत जल्दी से ये भीग जाएगी। उसके बाद आप इसे पीस लेना। तो अभी मैं इसको ढककर छोड़ रही हूँ भीगने के लिए। इधर मैं ले रही हूँ रवा। तो ये रवा वही सेम रवा जो आपको नॉर्मली कहीं पे भी मिल जाता है, जो आप हलवे के लिए यूज़ करते हो, वही वाला रवा है। बस इसमें मैंने मिलाई छाछ। आप चाहो तो दही मिला सकते हो, फिर उसमें पानी मिला सकते हो। मैं यूजुअली जब भी रवा से कुछ भी बनाती हूँ, डोसा, इडली ये सब, तो मैं छाछ ही इसमें यूज़ करती हूँ। और इसको भी मैं आधा घंटे के लिए भिगो के छोड़ दूँगी। तो जब तक हमारी सूजी जो है वो भीग रही है, इधर देखिए हमारी उड़द दाल भी भीग चुकी है और बस अब फटाफट से इसका पानी जो है हमें निकाल देना है और इसको इस तरीके का पीस लेना है। एक स्मूथ बैटर हमें बना लेना है। हल्का हल्का दाना तो देखो रह जाता है कभी-कभी, तो उससे इस रेसिपी में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, आप टेंशन मत लीजिए। अभी देखिए हमारी सूजी भी जो है वो भीग चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, लेंगे एक हैंड ब्लेंडर और इसको एक स्मूथ पेस्ट बना देंगे। अभी आपको देखो ये ऐसे थोड़ा सा ना अनइक्वल सा लग रहा है, लेकिन इसको इस तरीके से हैंड ब्लेंडर से पीसने के बाद, आपके पास हैंड ब्लेंडर नहीं है तो आप मिक्सी में चर्न कर सकते हो। ये देखो कितना स्मूथ एंड एक जैसा हमारा बैटर बन गया। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो उड़द दाल वाला मिक्सचर है वो हम इसमें मिक्स करेंगे और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे नमक जितना हमें चाहिए उस हिसाब से। फिर एक बार इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे ताकि जितने भी सारे इंग्रेडिएंट्स हैं वो आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं और एक अच्छा स्मूथ हमारा बैटर बन जाए। तो ये देखिए हमारा जो बैटर है वो कुछ इस तरीके का है। कंसिस्टेंसी आप एडजस्ट कर लें, ये वाली कंसिस्टेंसी में आप इडली भी बना सकते हो, डोसा भी अच्छे से बन जाता है। तो बस बैटर हमारा रेडी है। तो चलिए फटाफट से हम बनाते हैं मसाला। तो मसाले के लिए मैंने कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल, उसके बाद राई, उड़द दाल और सूखी लाल मिर्च का तड़का लगाया है मैंने। इसके बाद हम डालेंगे इसमें प्याज, करी पत्ता एंड हरी मिर्ची। तो प्याज को मैंने इस तरीके से ना स्लाइस स्लाइस काट लिया और जो हरी मिर्च है उनको भी स्लाइस स्लाइस इस तरीके से मोटी मोटी काटी हैं और करी पत्ता लिया है। तो बस अच्छे से इन सबको मिक्स करेंगे और प्याज को कुक करेंगे।
तो जैसे जैसे आप चलाएंगे इसकी जो कतरन है वो आराम से खुल जाएंगी और प्याज जो है वो इस तरीके से लच्छेदार हो जाएगा। अभी हम इसमें डालेंगे हल्दी एंड थोड़ा सा सॉल्ट। तो अच्छे से इसको मिक्स कर दिया। उतना ही सॉल्ट मैंने डाला है जितना हमें प्याज के लिए चाहिए। आलू को मैं हमेशा ना बॉईल करते टाइम भी उसमें सॉल्ट डालती हूँ ताकि जो हमारा आलू है वो मीठा मीठा ना लगे। और अभी आलू मैंने इसमें डाल दिया। इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें नींबू का रस। थोड़ा सा नींबू का रस से बहुत ही टेस्टी सी बन जाती है। थोड़ा सा लाइक वन फोर्थ से भी थोड़ा कम हम इसमें पानी डालेंगे, वन फोर्थ कप में जितना। और बस उसमें <clears throat> अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। पानी डालने से टेंशन मत लीजिए, ये बिल्कुल भी लिक्विड ही नहीं होगा। आलू जो है वो बहुत अच्छे से पानी को सोख कर लेता है, तो इस वजह से ना ये मसाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा। बस ये है कि थोड़ा सा पानी ऐड करने से ना ये मसाला काफ़ी अच्छे से मिक्स होता है और काफ़ी अच्छे से ये बनकर रेडी होता है। तो हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अभी फटाफट से हम बनाएंगे चटनी। तो चटनी के लिए यहाँ पे मैंने लिया है हरा धनिया, थोड़ा सा कोकोनट लिया है, मूंगफली रोस्ट करके उसके छिलके निकाल लिए, हरी मिर्च ली है, लहसुन लिया है, इसके साथ ही नींबू का रस एंड नमक। अब क्या करेंगे, ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं इन सबको हम डाल लेंगे एक मिक्सचर जार में। तो चलिए वन बाय वन हम ये सारी चीज़ें डाल लेते हैं मिक्सचर जार में और इनको पीस लेंगे। तो कोकोनट भी ना जो सूखा नारियल आता है ना, मैंने वो वाला लिया है और उसको हल्का सा मैंने रोस्ट किया और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ। और बस थोड़ा पानी डाला और ये हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो गई। तो अभी इसमें डालेंगे हम तड़का। तो चलिए पहले चटनी जो है वो हम निकाल लेते हैं एक बड़े बाउल में और हल्का सा इसमें पानी डाल के इसको साइड में रख देंगे। अभी हम क्या करेंगे, तड़के के लिए मैंने लिया है तेल, उसमें डाल दी मैंने सूखी लाल मिर्च, इसके साथ ही राई एंड कड़ी पत्ता, और इसको अभी अच्छे से गरम करेंगे और हमारी चटनी के ऊपर पोर कर देंगे। और ये हमारी चटनी एकदम तड़के वाली बिल्कुल रेडी हो गई है। तो ये चटनी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई। तो चलिए फटाफट से अभी हम बना लेते हैं masala dosa. तो इसको भी रख देंगे साइड में और डोसा जो है वो रेडी कर लेंगे। तो बस एक चाहो तो आप देखो आयरन की उस पर भी बना सकते हो तवे पे। मैं अभी ये नॉन स्टिक तवा ना मेरे पास अभी मुझे गिफ्ट हुआ था, तो बहुत ही मुझे सुंदर लग रहा था, तो मैंने फिर सोचा कि चलो इस पर ट्राई करते हैं। और इस पर बहुत ही अच्छे से डोसे बनकर रेडी हो रहे थे। और बस घी या तेल जो भी आप यूज़ करना चाहो हल्का सा इस पर लगा दो और हमारे डोसे जो हैं देखिए बहुत ही प्यारा कलर आता है और बहुत ही अच्छे से ये बनकर रेडी हो जाते हैं और एकदम ऐसे लगता है कि आप वही राइस वाला डोसा खा रहे हो। बिल्कुल आपको लगेगा भी नहीं है इसमें आपने सूजी ऐड की है और किसी को भी नहीं पता चलने वाला ये आप rava dosa बना रहे हो। एकदम राइस वाला वही टेस्ट, लेकिन बनने में बहुत ही आसान, बहुत जल्दी से ये बनकर रेडी हो जाते हैं। तो इस तरीके से ना एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करना और मुझे बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फटाफट से सर्व कर लेते हैं हमारा masala dosa चटनी और मसाले के साथ। तो लीजिए मेरे डोसे तो बनकर रेडी हैं। आप कब बना रहे हो ज़रूर बनाओ, खाओ और सबको खिलाओ और फैमिली में सबसे पूछो किस चीज़ के खा रहे हो, राइस या सूजी, क्योंकि मेरी फैमिली में तो सबको ये राइस वाले ही लगते हैं, बट मेरी जो ट्रिक है ना, मैं चुपके से उनको सूजी वाले ही खिला देती हूँ, क्योंकि मेहनत तो मुझे ही करनी पड़ती है ना। तो इसलिए ये फटाफट से क्विक वाले डोसे बस रेडी हैं, एंजॉय करें इसे।